हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN में। बात करने वाले हैं अपना आज के लिए जो होगी एक राइवलरी वाला मैच, ज़बरदस्त Melbourne Stars vs Melbourne Renegades के बीच में। अब क्या कुछ प्रेडिक्शंस रहती है और क्या आज के लिए जो मैचेस निकल कर आते हैं सारी करेंगे बात, तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी अगर बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लोगे तो अच्छा रहेगा, क्यों? क्योंकि आगे बहुत सारे मैचेस आने वाले हैं तो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे जैसे ही वीडियो आती है। एंड साथ साथ Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। सभी जो अपडेट्स है, टीम्स है, गिव अवेज है, सब चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिलती है, तो बस बिल्कुल नहीं करनी है। बाकी चलते हैं ज़रा मैच के ऊपर, क्या आज के लिए जो कहानी रहती है। देखो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड मेलबर्न में हो गया मुकाबला एक पैंतालीस मैच के हेडलाइन। नेक्स्ट बात करें तो भाई सिक्सटी सेवन मैचेस जो है इस ग्राउंड पर हो चुके हैं, थर्टी सेवन हुए चेज, उनतीस हुए यहाँ से बैटिंग फर्स्ट ने विन। अब देखो यहाँ पर बात ऐसी है कि चेज करना अच्छा रहता है, क्यों? क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम यहाँ पर ना जो टीम है वो जल्दी ऑल आउट हो जाती है, जैसे खुद मेलबर्न स्टार्स पिछले मैच में हुई थी, या फिर टीम का जो टोटल है वो थोड़ा कम बनता है। बट ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ पर एक सौ साठ भी बन गए ना, एक सौ पैंसठ भी बन गए, वो टारगेट यहाँ पर डिफेंड करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, क्योंकि बहुत बड़ा ग्राउंड है, बाउंड्रीज उतनी लगती नहीं है और सिंगल डबल में काम चलाना पड़ता है, ठीक है। हालांकि यहाँ पर जो डबल रन है वो तीन ले लिए भाग जाते, तीन के लिए भाग लेते बैटर्स, बट हाँ, ऐसा ही होता है, बाउंड्रीज थोड़ी कम लगती है। स्पिनर्स को मारने जाओ तो कैच आउट हो जाते हो, जहाँ दूसरे ग्राउंड में वही मैं बोलूँगा कि आपका जो शॉट है वो सिक्स जा सकता था, यहाँ पर वो जो शॉट है वो कैच आउट हो जाता है, वो भी इतने बड़े मार्जिन के साथ में, ठीक है। हाँ, तो इस वजह से थोड़ा बड़ा ग्राउंड रहता है। और यहाँ पर जितने मैचेस आप देख रहे हो उसमें से अट्ठाईस बार, अट्ठाईस या तीस बार डेढ़ सौ से नीचे रन बने हैं, तो ऑलमोस्ट ये हो गया thirty three percent, thirty three भी कहाँ आधा ही हो गया एक तरीके से, ठीक है। तो वैसा आ, बाकी ज़रा आते हैं प्रीवियस क्या कुछ मैचेस रहते हैं, ठीक है। प्रीवियस मैचेस की देखो बात करें तो भाई यहाँ से जो पिछला मैच हुआ था एक सौ एक रन पर ऑल आउट हो गई थी मेलबर्न स्टार्स की टीम उन्नीस ओवर में, और पर्थ स्कॉर्चर्स ने बड़े आराम से, हालांकि उन्होंने फोर्टीन ओवर में जाके सौ रन बनाए थे बट चेज कर दिया था सात विकेट से। अब स्पिनर्स के विकेट देखो, पाँच विकेट यहाँ स्पिन को विकेट मिले, आठ यहाँ मिले थे पिछले सीजन के ये वाले मैचेस तीन जो है, आठ यहाँ मिले, चार विकेट यहाँ थे और तीन विकेट यहाँ थे, तो स्पिन को विकेट मिल जाते हैं। स्कोर की बात करो, स्टा-, स्ट्राइकर्स एक सौ आठ पर ऑल आउट हो गई, स्टार्स एक सौ उन्नीस पे सात, स्टार्स ने यहाँ वन फिफ्टी नाइन बनाए थे और आखिरी बॉल पे जाके हीट ने उस टारगेट को चेज किया था, वरना वो भी ऑलमोस्ट डिफेंड हो गया था। तो ये अभी तक की कहानी है इस ग्राउंड की। स्पिनर्स को विकेट मिलते हैं, पेसर्स को विकेट मिलते हैं, बट ध्यान रखना पेसर्स को जो ज़्यादा विकेट मिलते हैं वो फर्स्ट इनिंग में मिलते हैं, ठीक है। पेसर्स के विकेट देखो फर्स्ट इनिंग में इक्कीस और सेकंड इनिंग में देखोगे तो मात्र सात है। स्पिन को फिर भी ठीक है, फर्स्ट और सेकंड मेरे को लगता है दोनों में ठीक है, but pacer specially first inning के बहुत बढ़िया होते हैं। लास्ट टाइम भी जब ये वाला मैंने मैच कवर किया था तब भी आपको यही बात बोली थी, और देखो हुआ क्या था, सात विकेट पेस को फर्स्ट इनिंग में मिल गए थे।
तो ये है कुछ आज के लिए जो ग्राउंड की बातें रहती है। हालांकि दोनों ही टीम में बोलूँगा बहुत ज़्यादा अच्छी तो अभी के लिए है नहीं, ठीक है। रेनेगेड्स ने एकमात्र मैच जीता है अपने पूरे सीजन का, वो पिछला जीता था, और दोनों ही टीम सभी के लिए आ, स्टार्स के सामने खेल कर आ रही है, सॉरी स्ट्राइकर्स के सामने खेल कर आ रही है। मेलबर्न स्टार्स ने अपना पिछला मैच जीता है भाई यहाँ से, ठीक है। आ, तो ये अभी के लिए रहता है कुछ दोनों टीम्स के बारे में। बाकी दोनों टीम्स के बीच में राइवलरी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रहती है। जैसे इस बार अब राइवलरी बन चुकी है ना कि भाई किस किस के बीच में, आईपीएल में आरसीबी और लखनऊ के बीच में है ना, मुंबई और यहाँ से सीएसके के बीच में होती है। तो भाई यही राइवलरी यहाँ मेलबर्न स्टार्स और मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच में वो क्यों है? एक बार जैम्पा ने जो बॉलिंग एंड पर रन आउट कर दिया था, ठीक है, वो होता है ना क्रीज से बाहर निकल लेते हैं, उस पर लड़ाई हुई थी दोनों टीम्स के बीच में। एक बार शेन वॉर्न और शेन वॉर्न स्टार्स की टीम से और रेनेगेड्स की तरफ से मार्लन सैम्यूल्स, ये दोनों भाई ज़बरदस्त भिड़ गए थे। सैम्यूल्स ने बैट वैट फेंक दिया था बढ़िया से, तो ज़बरदस्त राइवल रहे थे। अब जैम्पा उल्टा आ चुका है रेनेगेड्स की टीम में, तो, तो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा देखना। आ, बाकी टॉम रोजर्स और डैन लॉरेंस आपको ओपन करते हुए दिख सकते हैं। और उसके बाद में बियो वेबस्टर है। अब हार्पर का क्या हुआ, हार्पर को भेज दिया भाई उन्होंने बैटिंग करने नीचे। अब डाउन द ऑर्डर तो मेरे को नहीं लगता या हार्पर बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट बनता है, ठीक है। ओपनिंग में तो मैं फिर भी एक बार को ले रहा था कि भाई इतने मैच से नहीं चले शायद आगे चल जाए, बट अभी तो इतना नीचे आ चुका है तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं अपने लिए। विकेट कीपर सेक्शन में डिकॉक बेस्ट चॉइस है। आ, बाकी यहाँ से रोजर्स है, डैन लॉरेंस है। डैन लॉरेंस काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है वैसे, अगर आप देखोगे तो स्कोर ठीक ठाक है। आ, एक दो बार जब जल्दी आउट हो जाता है, आठ है सोलह है, बाकी टाइम रन्स वगैरह आपको अच्छे देखने को मिलते हैं लॉरेंस की तरफ से। पिछले मैच में पचास बनाया रोजर्स भैया, बीस इक्कीस बीस इक्कीस हर मैच में बना रहे थे, पिछले में हो गए आठ पर आउट। ब्यू वेबस्टर अच्छी फॉर्म में। अब बात वही है, देखो बॉलिंग करा नहीं रहे वेबस्टर से, भगवान भरोसे चलती है वेबस्टर की बॉलिंग। एक मैच में चार विकेट, अगले में दो और उससे अगले में एक और उससे अगले में मिला ही नहीं, ठीक है। तो ये है अभी तक के ब्यू वेबस्टर की कहानी। तो भाई ले लेना, सीवीसी बनाना देख लो थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि बॉलिंग नहीं करा रहे अपन। वेबस्टर को सीवीसी इसलिए बना रहे थे क्योंकि बैटिंग से अच्छा करके जाएगा, बॉलिंग से तो भाई दोनों से पॉइंट्स अच्छे दे देगा, वरना तो फिर इससे बेहतर तो फिर मैक्सवेल बन जाता है, जो पिछले मैच में शुरुआत में पावर प्ले में बॉलिंग डाल के गया था, ठीक है। दूसरा ओवर जहाँ तक मेरे को याद है पहला या दूसरा ओवर मैक्सवेल ने कराया था, और ओवरऑल विकेट इसके दो रहे थे, उससे पहले तीन थे। यही तो होता है कप्तानी का फायदा, तुम अगर तीन विकेट लोगे तो पूरे ओवर कराओगे अगले मैच में। वेबस्टर अगर चार विकेट लेगा तो अगले मैच में पूरे ओवर नहीं कराएगा। आ, बाकी Marcus Stoinis, finally Marcus Stoinis भी देखो बॉलिंग ना कमी करा रहा है हर मैच में। आ, इस मैच में दो ओवर थे, इस मैच में एक, उससे अगले मैच में सिर्फ दो ही ओवर डलवाए गए और थोड़ा सा महंगा भी साबित हुआ मैक्सवेल, सॉरी स्टोनिस पिछले मैच में दो ओवर में उनतीस दिए थे, बाकी 55 रन नॉट आउट बनाए, तो ये एक अच्छी चीज़ थी। मार्कस स्टोनिस धीरे धीरे थोड़ा सा फॉर्म में आता हुआ। आ, बाकी मेलबर्न के ग्राउंड पर मैं बोल सकता हूँ मैक्सवेल भी स्टोनिस भी दोनों अच्छा खेलते हैं। आ, उसके बाद में यहाँ से सैम हार्पर है, डाउन द ऑर्डर उतना अच्छा बनेगा नहीं, बाकी अगर जी एल की टीम्स में रखना चाहो तो रख सकते हो। स्मॉल लीग के लिए उतनी अच्छी चॉइस देखो नहीं है हार्पर। बाकी यहाँ से एल्टन कार्टराइट है, आप कार्टराइट भी कंसिस्टेंट तो रहता है, पिछले मैच में दो पर हुआ, बट उससे पहले अगर आप पारी देखो तो कार्टराइट की अच्छी है। आ, बाकी ओवरऑल ऐसा है कि सातवें या छठे नंबर पर कार्टराइट थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन तो है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा नीचे हो गया अभी के लिए। उसके बाद में इमाद वसीम है, विकेट लेस या विकेट यहाँ आते ही फॉर्म बिगड़ गया इमाद वसीम का, वरना उससे पहले तो अच्छा खासा चल ही रहा था। स्टैकेटी भी भाई लगातार विकेट लेस जा रहा है। जोएल पेरिस के नाम एक एक विकेट आ जा रहा है और उसके बाद में रेकोली को खिलाया गया, एक विकेट इनकी तरफ से रहा। तो वह बॉलिंग ना थोड़ी सी खराब मान सकते हो यहाँ से स्टार्स की टीम से। अगर वह रेनेगेड्स की टीम अच्छा खेलती है तो रन वो बढ़िया से बना सकते हैं, क्योंकि उतनी अच्छी अभी के लिए बॉलिंग लग नहीं रही। Imad Wasim out of form, Steketee out of form, Paris ठीक ठाक बॉलिंग कर रहे हैं। रोकेली के भरोसे तो मैं बोलूँगा बहुत ज़्यादा डिपेंड रह नहीं सकते। मार्कस स्टोनिस वैसे अगर उसको टारगेट कर दिया तो वैसे ही वो रन खा लेता है, चाहे विकेट ले लेगा बट रन खाएगा पूरे बीस। बाकी मैक्सवेल ठीक ठाक से बॉलिंग रही है दो विकेट के साथ में। अब आते हैं इनके बाकी बेंच प्लेयर्स के ऊपर, तो मैरलो, काउच और लार्किन आज के लिए आपको बेंच में देखने को मिलेंगे। अब हो सकता है कि भाई यहाँ से काउच को मौका दे दिया जाए इस वाले मैच में, क्योंकि काउच है तो अच्छा खिलाड़ी, बट टीम पता नहीं मेरे को समझ में आया नहीं क्यों नहीं खिला रही अभी के लिए। भाई काउच खेलता है तो बनता है आपके लिए इंपॉर्टेंट, आपकी टीम के लिए। मैरलो से बॉलिंग कराने रहे तो, तो सही है, बाहर ही बैठा है तो। बाकी लार्किन इनके पास में एक चॉइस है अगर ये खिलाना चाहे, बट खिलाएंगे किसकी जगह, जगह तो बनती नहीं है तो वो बन जाता है। बाकी ये सारे प्लेयर नहीं खेलेंगे, हालांकि है तो स्क्वाड में टीम में, बट नहीं खेलने वाले आज के लिए। वहीं रेनेगेड्स की बात करें तो भाई इन्होंने चेंजेस किए हैं इनके स्क्वाड में, ठीक है, ध्यान रखना। इन्होंने आज के लिए दो मेन प्लेयर्स बाहर किए हैं। एक तो यहाँ से क्या बोलते हैं जो क्लार्क बाहर है, ठीक है, दूसरा कौन सा था, एक तो जो क्लार्क बाहर है और एक मुजिब नहीं है, ठीक है। ये दो खिलाड़ी आज के लिए इनकी टीम में नहीं रहने वाले, तो इनकी जगह पर आ कौन सकता है। बाकी इन्होंने पंद्रह मेंबर का एक स्क्वाड अनाउंस किया है। निक मैडिनसन और डिकॉक यहाँ से ओपन कर सकते हैं। अब क्लार्क नहीं है तो देखो पहले मैच याद करो जब डिकॉक नहीं था तो यहाँ से मैडिनसन ने ओपन किया था, ठीक है, क्लार्क के साथ में। अब यहाँ से ऐसा हो सकता है कि भाई मैडिनसन डिकॉक के साथ में आपको ओपन करता हुआ दिख जाए, पिछले मैच वाला ही खेला नहीं था। बाकी मैडिनसन, डिकॉक, मैगर है, मार्श है, हार्वे वेल्स, उसके बाद में Sutherland, Rogers, Peter Siddle, Kane Richardson और एट लास्ट आपको देखने को मिल सकता है जैम्पा। तो भाई ये रहती है अभी के लिए जो पूरी एक प्लेइंग इलेवन है। बाकी अगर इनके बेंच की बात करें तो आपको फिंच देखने को मिल जाएगा। इनकेस अगर फिंच फिट हुआ तो भाई खेलेगा यहाँ से, और खेलेगा किसकी जगह पर, मैकेंजी हार्वे की जगह पर। आ, उसके बाद में फर्गस ओनील है, हैरी डिक्सन और कैलापोथा आपको यहाँ से देखने को मिलते हैं। साथ में एक और खिलाड़ी है जॉर्डन कोक्स, जो कि सिर्फ पहला मैच खेला था, जहां तक मेरे को पता पहला दूसरा मैच ये खेला था और जीरो पर आउट हो गया था, ठीक है, सिर्फ एक ही खेला है। हाँ, तो ज़्यादा कुछ खास कोक्स ने किया नहीं था। अभी क्लार्क के रिप्लेसमेंट है, पहले डिकॉक के रिप्लेसमेंट आया था। आ, उसके अलावा अगर हम बात करें रेनेगेड्स के प्लेयर्स की तो भाई यहाँ से मैडिनसन और डिकॉक है। मैडिनसन उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं, डिकॉक मैं बोलूँगा वो एक जीरो हो गया तो ठीक है भाई, कोई नहीं, टीम में तो स्टिल रख लेना, क्योंकि आज के लिए विकेट कीपर में एक हार्पर है, एक जो क्लार्क है, एक डिकॉक है। अब तुम ही देख लो किसको रखना चाहिए। क्लार्क है नहीं, हार्पर डिकॉक में तो ऑब्वियसली डिकॉक ज़्यादा बेटर चॉइस है, तो आपके पास में विकेट कीपर में चॉइस बचती नहीं है, तो डिकॉक आंख बंद करके पिक करना है। सीवीसी के लिए थोड़ा सा रिस्की ज़रूर है। मैगर भाई अच्छा खिलाड़ी, रन आउट हुआ था, उसके बाद वो बना दिया सत्तर। I hope आप सबने भी टीम में लिया होगा पिछले मैच में, इतनी तारीफ करता हूँ और मैं मैगर की, अच्छा खिलाड़ी इस बार तो और बढ़िया खेल रहा है, पहले उतना अच्छा मेरे को अभी लगा नहीं, बट इस सीजन तो बढ़िया शॉट्स खेलता हुआ दिख रहा है, ले सकते हो आज के लिए। वैसे बेटर चॉइस में अच्छी चॉइस, बैटिंग सेक्शन में अच्छी चॉइस तो है नहीं आ, किसी फैंटेसी ऐप्स का जब हम देखते हैं तो आ, मैगर्क है आपके पास में डिसेंट तो रख सकते हो आज के लिए, कॉम्बिनेशन में भी आ जाएगा तो उतनी ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं। शॉन मार्श यहाँ से कंसिस्टेंट बिल्कुल मस्ट पिक बनता है। उसका अलावा मैकेंजी हार्वे, रिसेंट फॉर्म तो बोल सकते हो कि मैकेंजी हार्वे का ठीक है, बट बिग बैश में थोड़ा सा समझ रहे हो ना, थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता नहीं है। बाकी फिंच खेले तो हाँ आपके पास में एक अच्छी चॉइस है। फिंच ना स्टार्स के अगेंस्ट में अच्छा खेलता है, क्योंकि उसके अलावा जोनो वेल्स है, थोड़ा सा नीचे है बैटिंग ऑर्डर। बाकी विल सदरलैंड मस्ट पिक बनता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। टॉम रोजर्स यहाँ के लिए अच्छा बनेगा, ध्यान रखना। काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है टॉम रोजर्स का स्टार्स के अगेंस्ट में भी और इवन इस ग्राउंड पर भी, दोनों जगह अच्छा रिकॉर्ड है। बाकी पीटर सिडल एक एक विकेट के साथ में अभी उतनी कुछ जान लगती नहीं है पीटर सिडल के अंदर ना बॉलिंग की। आ, बाकी केन रिचर्डसन आज के मैच में वापस वापसी कर सकता है, पिछले मैच में केन रिचर्डसन को नहीं खिलाया गया था। बाकी रिचर्डसन भैया अभी मस्त एक एक विकेट के साथ में चले जा रहे हैं। और एट लास्ट आता है जैम्पा। अब देखो जैम्पा का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा है नहीं तो ड्रॉप करने का बिल्कुल ऑप्शन रहेगा, बट मैं मानता हूँ कि मेलबर्न का ग्राउंड है और जैम्पा बहुत खेला है भाई मेलबर्न के ग्राउंड पर। एग्जाम्पल दो थोड़ा सा सिमिलर सिमिलर, युजवेंद्र चहल बेंगलुरु के ग्राउंड पर, जैम्पा मेलबर्न के ग्राउंड पर, दोनों ना इक्वल चीज़ है, ठीक है, क्योंकि वो भी उतना खेला हुआ है तो उसको भी अंदाज़ा है भाई उस ग्राउंड का। वैसे ही जैम्पा का है, जैम्पा को मेलबर्न के ग्राउंड का अंदाज़ा है, बहुत खेला है क्योंकि स्टार्स की टीम से शुरुआती मैं बोलूँगा शुरुआत से ही वो स्टार्स से खेलता था, अभी जाके तो रेनेगेड्स में हो गया। तो ये है कुछ कहानी अभी के लिए। बाकी शुरुआती ओवर्स तो ज़रा आगे बात करेंगे, आज उसके लिए मैंने अलग सेक्शन रख दिया। आ, बाकी इनके बेंच में फिंच है, खेलता है तो ट्राई कर सकते हो। फर्गस ओनील खिलाड़ी तो अच्छा है, रिसेंट फॉर्म भी ठीक है। हैरी डिक्सन एज अ बैटर ग्यारह और तीस का स्कोर है। कैला बोथा डिसेंट है, leg break bowler, but I don't think, देखो गया तो मुझे में तो ऑफ ब्रेक बॉलर चाहिए टीम को, आ, तो यहाँ से कोई ऑप्शन उनके पास में बचता नहीं है आज के लिए। अगर वो स्पिन को ऐड करना चाहे तो भाई उनके पास में कैला बोथा है जो कि लेग ब्रेक बॉलर है, तो जैम्पा और ये दोनों एक ही कैटेगरी के हो जाएंगे, तो हो सकता है टीम ऐड भी कर ले कैला बोथा को। डिसेंट है, जेल वगैरह में ट्राई कर सकते हो, बट I think किसी पेस बॉलर को ज़्यादा प्रेफर करना चाहिए टीम। आ, बाकी इनके पास में जॉर्डन कॉक्स है और तो कोई बचता नहीं है। अब देखो जरा बॉलिंग की बात करें तो भाई पिछले मैच से देख लेते हैं, पिछले मैच में क्या हुआ था। जोएल पेरिस और मैक्सवेल ने जो है शुरुआती ओवर्स डाले थे, पावर प्ले के जो ओवर्स इनके रहे थे। वहीं डेथ बॉलिंग किसने की थी? डेथ बॉलिंग ना आ, एक तो स्टैकेटी और जोएल पेरिस, लास्ट के जो चार ओवर्स थे वो यहाँ से दो जोएल पेरिस ने डाले थे, दो स्टैकेटी ने डाले थे, और मोस्ट प्रॉब्ली यही होगा। बट हाँ एक चीज़ और हो सकती है, देखो अगर स्टोइनिस यहाँ से पिछले मैच में तो महंगा साबित हुआ, बट अगर स्टोइनिस रन नहीं देता है उसका एक दो ओवर जो भी पहले होते हैं मिडल ओवर्स में, तो हो सकता है कि आपको डेथ बॉलिंग में स्टोइनिस भी देखने को मिल जाए, ठीक है। इस चीज़ के मैं बोलूँगा पूरे चांसेस बनते हुए स्टोइनिस डालता है डेथ में, चाहे वो मार खाता है बट डालता तो है ओवर्स। वहीं पर अगर हम रेनेगेड्स की बात करें भाई, टॉम रोजर्स, मुजीब, सिड, सिडल, सदरलैंड, जैम्पा, ये पांच बॉलर रहे थे। वहीं आज के लिए मुजीब की जगह पे सिर्फ आप मैं बोलूँगा केन रिचर्डसन को कर दो, बस यही चेंज जो है मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है। उसके अलावा अगर बात की जाए शुरुआती ओवर्स की डेथ की, तो भाई शुरुआत में आपको आज के लिए टॉम रोजर्स और यहाँ से सिडल डालते हुए दिख सकते हैं। मुजीब तो है नहीं, तो आपको टॉम रोजर्स और सिडल देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में डेथ बॉलिंग की बात की जाए तो पिछले मैच में लास्ट के जो चार ओवर्स है ना, वो चार अलग अलग बॉलर्स ने डाले थे, तो रेनेगेड्स की तरफ से डेथ बॉलर का कोई सीन नहीं है, सब भाई अपनी मनमर्जी का मालिक है। बट हाँ यहाँ से रिचर्डसन है तो वो डेथ में डाल सकता है लास्ट के चार में से एटलीस्ट दो ओवर तो रिचर्डसन डाल के जा सकता है, बस मैं बोल सकता हूँ उसी का एक गारंटी रह सकती है। बाकी भाई ये टीम किसी से भी करा देती है। बाकी अगर नेक्स्ट बात की जाए इस वेन्यू की तो 61 मैचेस खेले हैं स्टार्स ने, 33 जीते, 28 हारे हैं। वहीं पर इन्होंने 14 खेले हैं, 6 जीते हैं, 8 हारे इस ग्राउंड पर। उसके अलावा अगर हम नेक्स्ट बात करें भाई इनिंग वाइज की, नहीं सॉरी इनिंग्स की वेन्यू लीडर्स में, तो ग्लेन मैक्सवेल इस ग्राउंड पर काफ़ी खेले, छियालीस मैच में तेरह सौ रन है और एवरेज की बात की जाए तो भाई वो थर्टी सिक्स का रहता है। उसके अलावा स्टोइनिस है second highest run scorer, forty one match में एक हज़ार रन है, थर्टी टू का एवरेज है। आ, दोनों ही प्लेयर भाई तकरीबन डेढ़ सौ डेढ़ सौ की एक एक इनिंग इस ग्राउंड पर खेल चुके हैं ऑलरेडी। फिंच ने उनतीस मैच में 922 बनाए हैं, 38 का एवरेज फिंच का भी रहता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। और इन केस वैसे तो होगा नहीं ये चीज़, बहुत ही बहुत रेयर चांस है कि फिंच अगर ओपन करने आ जाए तो आई थिंक मस्ट पिक रहेगा आज के लिए। उसके बाद में हिल्टन कार्टराइट उन्नीस मैच में पाँच सौ पंद्रह, फोर्टी टू का एवरेज है, बट ध्यान रखना उन्नीस में सात बार नॉट आउट भी रहा है। लॉर्किन ने इक्कीस मैच में चार सौ नब्बे बनाए, बत्तीस का एवरेज है। उसके अलावा शोन मार्श तेरह मैच में तीन सौ सत्तर, तीस के एवरेज के साथ में, और मैडिनसन के सत्रह मैच में मात्र टू फिफ्टी थ्री, मैडिनसन फ्लॉप हुआ इस ग्राउंड पर। बाकी सबका तो एवरेज और आ, बाकी सब आ, जो रन्स है एवरेज है वो ठीक देखने को मिल जाता है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें, जैम्पा भाई जैसा मैं बोला बहुत खेला है जैम्पा, सिक्सटीन पॉइंट टू नाइन का स्ट्राइक रेट रहता है, थर्टी सेवन मैच में फिफ्टी टू विकेट्स है जैम्पा के। रिचर्डसन के बारह मैच में अट्ठारह विकेट, स्टोइनिस बाईस मैच में सोलह है और ग्लेन मैक्सवेल के चौंतीस मैच में सोलह विकेट्स हैं। बाकी पीटर सिडल का भी परफॉर्मेंस ठीक है, छह मैच में आठ और रोजर्स के हैं तीन मैच में सात विकेट्स। हेड टू हेड की बात करें तो चौबीस मैचेस हो चुके हैं, स्टार्स बहुत आगे आ जाती है। स्टार्स ने भाई पंद्रह जीते हैं, रेनिगेट्स ने मात्र अब तक नौ ही मैच जीते हैं। सीधा आते हैं हेड टू हेड लीडर्स के ऊपर। फिंच भैया 36 के एवरेज के साथ में है, पेन हमारा गिर गया। फिंच है 36 के एवरेज के साथ में। उसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल की बात की जाए तो 37 के एवरेज जो है ग्लेन मैक्सवेल का रहता है। उसके अलावा स्टोइनिस की बात की जाए तो अरे ये क्या हो गया। उसके बाद स्टोइनिस है तेरह मैच में चार सौ अट्ठारह रन के साथ में, 52 का एवरेज है यहाँ से स्टोइनिस का। रन के मामले रेनिगेट्स के अगेंस्ट में ठीक खेल लेता है, बट ये भी ध्यान रखना है एवरेज थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, तेरह में से पांच बार जो है स्टोइनिस नॉट आउट रहा है। बाकी लार्किन है सात मैच में दो सौ नौ, एवरेज पर मत ध्यान दो बिल्कुल भी, क्यों रीजन बताता हूँ। सात में से पांच बार लार्किन जो है नॉट आउट है। अब मेरे को तुम एक चीज़ बताओ, मैं क्यों बोलता हूँ कि नॉट आउट पर हमेशा ध्यान देना चाहिए, चीज़ मैं उसे रिपीट करता रहता हूँ हर वीडियो में, ताकि भाई जो भी नए लोग हैं उनको पता रहे, पुराने वालों को तो पता चल ही गया। देखो दोनों के मैचेस सेम है, दोनों के रन्स में कितना फर्क है, मात्र बीस रन का। एवरेज में कितना फर्क है, अस्सी का, नहीं सॉरी सत्तर का। ऐसे कैसे हो सकता है? वो बस इसी वजह से क्योंकि भाई नॉट आउट यहाँ पर मार्श नॉट आउट एक बार भी रहा नहीं है। लार्किन जहां बैटिंग करता है वहां मानते हैं कि भाई नॉट आउट जाते हैं प्लेयर्स, तो इसी वजह से एवरेज नहीं देखना चाहिए। बाकी लार्किन के साथ मैच में दो सौ नौ ठीक है, मार्श के साथ मैच में वन नाइन्टी वन रन है, मैकेंजी हार्वे सात मैच में वन सेवेंटी फोर और कार्टराइट के साथ मैच में है यहाँ से एक सौ छत्तीस। ठीक है, अब यहीं देख लो तुम, सात मैच में वन सेवेंटी फोर रन भी कम है, मैचेस भी सेम है, बट स्टिल एवरेज फोर्टी थ्री का आ जाता है।
मेरे को समझ में नहीं आता ये रूल है क्यों। एवरेज का मतलब तो वो है ना कि तुमने भाई एग्जैक्टली एक तरीके से तुमको आइडिया मिलना चाहिए कि उसने एक मैच में कितने रन्स बनाए उन्होंने एवरेज। पता नहीं नॉट आउट वाला क्या रूल है। रिचर्डसन के 11 मैच में है 14 विकेट्स, बाकी स्टोइनिस ने 9 मैच में 11 निकाले हैं। और रिचर्डसन आपको दोनों जगह अच्छा करता हुआ दिखता है, रोजर्स आपको यहाँ वेन्यू और हेड टू हेड में दोनों में दिखता है। ब्रोडी काउच के भी इवन तीन मैच में तीन विकेट्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं प्लेयर बैटल की, तो क्विंटन डिकॉक यहाँ से मार्कस स्टोइनिस के अगेंस्ट में पांच बॉल में दो बार आउट हो चुका है और स्टोइनिस हालांकि शुरुआत में बॉलिंग करने आ जाएगा नहीं, तो आई डोंट थिंक उतनी कोई दिक्कत होने वाली है। बाकी Hilton Cartwright against Peter Siddle तीन बार विकेट दे चुका है, रोजर्स के अगेंस्ट में भी दो बार आउट हुआ है, Sam Harper against Peter Siddle दो बार आउट हुआ है और ब्यू वेबस्टर अगेंस्ट रोजर्स यहाँ से दो बार आउट हुआ है। और एक और चीज़, अगर आप रोजर्स को सीवीसी बना रहे हो आपकी किसी भी ग्रैंड लीग टीम में, तो मेक श्योर कि भाई आप यहाँ से जो टॉप ऑर्डर है, ठीक है, एटलीस्ट दो से तीन खिलाड़ी आप टॉप ऑर्डर के ड्रॉप कर दो मेलबर्न स्टार्स की तरफ से, क्योंकि अगर रोजर्स विकेट लेगा तो शुरुआती ओवर में उन्हीं के चटकाएगा। अब आ जाते हैं जरा टीम के ऊपर। देखो टीम की बात करें तो टीम में मैंने किस किस को रखा है, मैंने रखा भाई यहाँ से डिकॉक को, उसके बाद में शॉन मार्शल, लॉरेंस है, फ्रेजर मैगर्ग हो गया। ऑलराउंडर सेक्शन में मैक्सवेल है, स्टोइनिस है, वेबस्टर एंड देन यहाँ से अपने पास में कौन है, सदरलैंड। बॉलर सेक्शन में वहीं पर जैम्पा है, जोएल पेरिस है, स्टीवर्ट रोजर्स, कैप्टन क्या है मैक्सवेल को, वाइस कैप्टन क्या है सदरलैंड को, दो जो सबसे safe captain vice captain option बनते हैं वो है। और ग्रैंड लीग की टीम्स में क्या कर सकते हो, Rogers as a captain vice captain, Richardson, Zampa एक सीवीसी चॉइस अच्छी बनता है, उसके अलावा फ्रेजर मैगर्ग एक सीवीसी चॉइस अच्छी बनता है, फिंच अगर ओपन करता है तो ग्रैंड लीग में उसको सीवीसी कर लेना, ठीक है। तो ये हो जाते हैं आज के लिए जो टीम्स एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।